5 जनवरी 2021 राजस्थान के सूरतगढ़ के अंदर एक MiG-21 क्रैश होता है, जिसमें पायलट की जान सुरक्षित बच जाती है। 17 मार्च 2021 मध्य प्रदेश के ग्वालियर के अंदर एक MiG-21 क्रैश होता है, जिसमें कि घटनास्थल पे ही ग्रुप कैप्टन की मौत हो जाती है। 20 मई 2021 पंजाब के मोगा जिले के अंदर एक MiG-21 क्रैश होता है, जिसमें कि घटनास्थल पे ही पायलट की मौत हो जाती है। इसी तरीके से 25 अगस्त, 25 दिसंबर और अभी 28 जुलाई 2022, पिछले 20 महीने में हुए इन छह हादसों में लगभग छह में से पांच बार भारतीय वायुसेना के पांच पायलटों की मौत हो चुकी है और हर बार कारण रहा है MiG-21 फाइटर जेट। तो ऐसा वो क्या रीजन है जिसकी वजह से कि भारत की वायुसेना की एक टाइम पर कहे जाने वाली रीढ़ की हड्डी MiG-21 आज उड़ता ताबूत के नाम से उसको जाना जा रहा है? तो आइए आज इस वीडियो में इसी बारे में बात करते हैं कि आखिरकार रूसी विमान MiG-21 का इतिहास था क्या और कैसे इसने 1971 और 1999 के युद्ध में भारत को जिताया था, बहुत अहम भूमिका निभाई थी और उसके बाद आज लगभग पिछले पांच दशकों में 400 से ज़्यादा क्रैश इस फाइटर जेट के हो चुके हैं, जिसमें लगभग 200 से ज़्यादा पायलट की जान इंडियन एयरफोर्स को गंवानी पड़ी है। तो इसकी शुरुआत होती है साल उन्नीस सौ उनतालीस से, जब पूरी दुनिया दूसरे विश्व युद्ध की शुरुआत करने वाली थी। उस वक्त अमेरिका और सोवियत संघ यानी कि रूस जैसे देश आसमान के अंदर अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए नए-नए प्रयोग कर रहे थे। ऐसे में सोवियत संघ के दो एयरक्राफ्ट डिजाइनर्स ने यह जुम्मा उठाया कि उनको एक ऐसे फाइटर जेट बनाने हैं जो कि साउंड की स्पीड से भी तेज जा सकें। और ये दो एयरक्राफ्ट डिजाइनर्स थे आर्टेम Mikoyan और मिखाइल गिरोविच। इन्होंने एक कंपनी बनाई जिसका नाम ही रखा गया मिग, और ये कंपनी बनाई गई थी उन्नीस सौ उनतालीस और 1940 के बीच में। और उस वक्त रशिया कितना पावरफुल था उस बात का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि कंपनी बनने के लगभग एक साल बाद ही इन दोनों एयरक्राफ्ट डिजाइनर्स ने मिग 1 और मिग 3 बनाकर तैयार कर दिया था। और लगभग जब तक 1945, जब तक दूसरा विश्व युद्ध चला, तब तक छह अपडेटेड वर्जन मिग के आ चुके थे। उसके बाद फिर साल आता है 1956, जब रूस अपना इंट्रोड्यूस करता है MiG-21. और ये एक ऐसा फाइटर जेट था जो कि एक घंटे के अंदर लगभग 2200 किलोमीटर दूरी तय कर सकता है, यानी कि जो साउंड की स्पीड होती है उससे भी लगभग 1000 प्रति घंटा ज्यादा। तो अब यहां पर रशिया तो एक ऐसा फाइटर जेट बना लेता है जो कि साउंड की स्पीड से भी तेजी से चल सकता है, जिसे कि supersonic जेट कहते हैं। तो यहां पर इजराइल और अमेरिका, इनको ऐसा लगता है कि किसी भी तरीके से हमको MiG-21 की जो टेक्नोलॉजी है उसका पता लग जाए।
तो यहाँ पर इजराइल की खुफिया एजेंसी, जिसे हम मोसाद के नाम से जानते हैं, वो एक ऑपरेशन शुरू करती है, उसका नाम रखा जाता है ऑपरेशन डायमंड। और ऑपरेशन डायमंड के तहत दो बार कोशिश करी जाती है किसी भी तरीके से MiG-21 को इजराइल नहीं तो अमेरिका के अंदर लाया जाए और इसकी टेक्नोलॉजी को हम जान पाएं। और दोनों ही बार यहां पर मोसाद सक्सेसफुल नहीं हो पाती है। तो इजराइल यहां पर किसी दूसरे देश का दरवाजा खटखटाता है और यहां पर रशिया से एक गलती हो जाती है कि रशिया यहां पर अपने MiG-21 दो देशों को एक्सपोर्ट कर देता है और वो दो देश होते हैं इजिप्ट और इराक। यहां पर इजराइल इराक को किसी भी तरीके से फंसाने की कोशिश करता है और यहां पर जिसको फंसाया जाता है वो होता है इराक की एयरफोर्स का एक पायलट जिसका नाम था मुनीर रेडफा। मुनीर रेडफा इराक की एयरफोर्स के अंदर एक पायलट होते हैं जिनको ईसाई लड़की से प्यार हो जाता है और उससे वो शादी कर लेते हैं और वो ईसाई लड़की उनको सिक्योरिटी देती है कि मैं तुमको कई हजार डॉलर दूंगी, तुम्हें बस मेरा एक काम करना है, किसी भी तरीके से जो इराक के पास MiG-21 है जो कि रशिया ने दिया था उसको तुम इजराइल की सीमा के अंदर ले आओ। और बाद में ये बात पता लगती है वो ईसाई लड़की एक मोसाद की एजेंट होती है और मुनीर रेडफा इस जाल में फंस जाते हैं और वो इजराइल के पास MiG-21 लाके खड़ा कर देते हैं इजराइल की सीमा के अंदर। तो इस तरीके से मिलता है इजराइल और अमेरिका को MiG-21 की टेक्नोलॉजी, जो कि आज ये इतने बड़े-बड़े जितनी डींगे मारते हैं ना कि इतने बड़े देश हैं। अब उसके बाद आते हैं अपने भारत पर। भारत को ये फाइटर जेट मिलता है उन्नीस के अंदर। साल उन्नीस में भारत के प्रधानमंत्री होते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। उस वक्त जो भारत के रक्षा मंत्री थे उनका नाम था वी के कृष्णन मेनन और इनका बहुत बड़ी भूमिका थी भारत के अंदर इंडो सोवियत जो मिग डील हुई थी, इसकी वजह से ही भारत के अंदर 1967 तक MiG-21 आए थे और इनको असेंबल करने का काम जिस कंपनी ने किया था भारत के अंदर उसका नाम था हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, जिसकी मदद से भारत ने 1971 जिसमें कि पाकिस्तान के साथ हमने जो युद्ध लड़ा और 1999 जो कारगिल युद्ध हमने लड़ा जिसके तहत ऑपरेशन विजय चलाया गया था, दोनों युद्ध में MiG-21 ने अपनी बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी, जिससे कि भारत दोनों ही युद्ध बहुत ही शानदार तरीके से जीता था। अब उसके बाद दुनिया तो एडवांस होती चली गई, लेकिन MiG-21 वहीं का वहीं रह गया। और साल उन्नीस में 1985 में रशिया ने MiG-21 को बनाना बंद कर दिया और उसके बाद उसको अपग्रेड करके बाकी विमानों पर जैसे कि MiG-31, Sukhoi, तेजस, ये सब पे काम किया जाने लगा। और यहां तक कि भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इन्होंने भी MiG-21 को यूज करना बंद कर दिया। लेकिन भारत के अंदर आज तक भी MiG-21 यूज किया जाता है।
और साल उन्नीस से लेकर 2013 तक टोटल 872 MiG-21 भारत के अंदर आए, जिसमें कि लगभग 50 परसेंट जो है क्रैश हो गए, जिसमें लगभग 400 से ज़्यादा क्रैश हुए हैं और 200 से ज़्यादा पायलट्स ने अपनी जान गंवाई है। क्योंकि एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जब संसद में 2002 में ये बात रखी गई तो पब्लिक अकाउंट कमेटी ने एक रिपोर्ट पेश करी, उसमें ये बताया गया इंसानों से होने वाली गलती कम है, बल्कि उसके मुकाबले बासठ परसेंट जो एक्सीडेंट हुए हैं इंडियन एयरफोर्स के अंदर वो MiG-21 से हुए हैं। अब ये सब बातें तो ठीक है चलो, लेकिन अब बात आती है कि आखिरकार MiG-21 इतना क्रैश हो क्यों रहा है या फिर रीज़न क्या है इसके पीछे का। तो इसके मेन सबसे बड़े तीन रीजंस बताए जा रहे हैं। पहला रीज़न इसमें आता है कि जो MiG-21 है वो एक एडवांस जेट एयरक्राफ्ट है जो कि इंडिया के अंदर यूज़ किया जा रहा है जो ट्रेनी पायलट्स हैं उनको ट्रेनिंग देने के लिए। तो जो ट्रेनी पायलट्स हैं वो इतने ज़्यादा सक्षम नहीं होते कि वो एक एडवांस एयरक्राफ्ट उड़ा सकें, तो ऐसे में एक छोटी मोटी गलती भी एक बहुत बड़ा गलती का रूप ले सकती है। ये एक इसका बहुत बड़ा कारण बताया जा रहा है। अब वहीं उसके बाद दूसरा मेन रीज़न आता है जो कि टेक्निकल रीज़न बताया जा रहा है, जो कि रशिया की तरफ से रिपोर्ट आई है। उसमें यह कहा गया है कि जो इंडियंस हैं, जो इंडियन एयरफोर्स है, वो जो मेंटेनेंस है वो पूरी तरीके से MiG-21 का कर नहीं पा रही है। लेकिन इसका जवाब देते हुए यहाँ पर जो हमारे पूर्व चीफ मार्शल अनिल चोपड़ा का कहना यह है कि जो हमारे MiG-21 एयरफोर्स के पास अभी हैं वो 100% सर्विसेबल हैं। तो ये आरोप भी उन्होंने गलत साबित कर दिया। इसके बाद तीसरा मेन रीजन यहाँ पर आता है बर्ड स्ट्राइक। 2010 के बाद अभी तक 2022 तक जितने भी हादसे हुए हैं उसमें लगभग 10% हादसों में जो रीज़न बताया जा रहा है वो बर्ड स्ट्राइक का बताया जा रहा है कि विमान को उड़ाते हुए बीच में किसी पक्षी का आ जाना उस वो एक हादसे का सबसे बड़ा कारण बताया जा रहा है। अब बात आती है यहाँ पर कि भारत सरकार आखिरकार MiG-21 को डीकमीशन क्यों नहीं कर देती है या फिर उसको फेज आउट क्यों नहीं कर रही है। तो यहाँ पर इस चीज़ का खुलासा करते हैं हमारे पूर्व चीफ मार्शल जिनका नाम है अनिल चोपड़ा। उनका कहना यह है कि अगर हम एयरफोर्स से MiG-21 को डीकमीशन कर भी देते हैं तो यहाँ पर नए फाइटर जेट होने भी तो चाहिए, जैसे कि लाइट कॉम्बैट हमारा तेजस है या फिर सुखोई है, या फिर अभी भारत ने जो डील करी थी उसमें भी हमने जब राफेल फ्रांस से खरीदे थे दसॉल्ट एविएशन नाम की कंपनी से, यहाँ पे भी उनकी संख्या जहाँ 121 हुई थी, हमें 121 राफेल खरीदने थे, उनको कम करके 36 कर दिया गया। तो जब हमारे पास फाइटर जेट होंगे ही नहीं, जो हमारे पास अवेलेबल होगा हमको वो ही यूज़ करना पड़ेगा। तो अब आगे का रास्ता जो है MiG-21 के लिए भारत सरकार ने ये तय किया है कि आने वाले सितंबर महीने से जो हमारे MiG-21 है भारतीय वायुसेना के पास, उनको रिटायर कर दिया जाएगा। इसमें सबसे पहला नाम आता है श्रीनगर एयरबेस के इक्यावन स्क्वाड्रन के अंदर खड़े हुए जितने भी हमारे MiG-21 हैं उनको हटाकर लाइट कॉम्बैट जेट हमारा तेजस को लाया जाएगा। और 2025 तक भारत सरकार और वायुसेना की पूरी ये कोशिश रहेगी कि MiG-21 को पूरी तरीके से रिटायर या फिर फेज आउट कर दिया जाए, क्योंकि यहाँ पर मेन बात यह आती है कि भारतीय वायुसेना का और भारत सरकार का यहाँ पर करोड़ों पैसा खर्च होता है भारत का एक एयरफोर्स का पायलट बनाने के लिए। तो ऐसे में हमारे पास तो जो डेटा है उसमें तो लगभग 200 से ज़्यादा पायलट हमारे मारे जा चुके हैं। ये बहुत दुख की बात है कि हमको इस तरीके से अपने पायलट की जान गंवानी पड़ रही है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। धन्यवाद।